हेलो फ्रेंट्स कलर्फुल थ्रेट्स में आपका स्वागत है आज हम पोटली बैक बनाएंगे इसके लिए मैंने कप्रे का एक पीस लिए नीचे हमें लाइनिंग लगानी है लाइनिंग दोनों साइड से एक डिर इंच कम लेंगे एक किनाड़ी से सिलाई करेंगे अब दूसरे साइड भी हमें कप्रे के साथ लाइनिंग को सिल लेना है अब इससे सीधा कर लेंगे इसके बीच में फोम का भी यूज कर सकते हैं मैं आप एक कैरी बैक का यूज कर रही हूं बीच की जो जगा है उसमें कैरी बैक की कटिंग करके मैं रख दे रही हूं इसके उपर से सिलाई चला लेंगे फोम या बुक्रम का भी यूज आप कर सकते हैं इसके उपर मैंने सिलाई चला ली है अब इसमें हमें हैंडल लगाना है इसके लिए मैंने 17 इंच लंबा और 3 इंच और कपड़ा लिया है दोनों साइट से फोल करके सिलाई करेंगे है है हैंडल के हमें बैग में लगा लेता है है के बैग के हैंडल को मैंने 2 इंच नीचे लगाया है एक लाइनडा कर लिए इसलाई पर हमें एक स्ट्रिंप लगाएं है डोरी डालने के लिए इस्ट्रिप की चौराई दो इंच है दोनों किनारों से पहले फोल्ड करके सिलाई कर लेंगे उसके बाद जो लंबाई में दोनों सैट से फोल्ड करते हुए इसके उपर रखकर सिलाई कर लेंगे यह देखी डोरी डालने के लिए मैंने इस्ट्रिप ल कर लेंगे अब दोनों के मिलाते हुए हमें सिलाई कर लेना है बैक का बॉटम बन जाएगा यह दिखिए बैक का बॉटम बन गया है अब बैक को सिधा कर लेंगे इसमें हमें डोरी डालने हैं गोल डोडी मैंने नहीं बनाई है सीधे कपरे को दोबार फोल्ड करके मैंने डोडी से लाई कर ली है अब इसे हमें एक साइड से डालना है और दूसरे साइड से निकालना है अब दूसरे साइड में हमें दूसरे साइड वाली स्ट्रिप में हमें डालना है और इसे निकाल ल opposite side से डालनी है और जहां से हम टोड़ी को डाल रहे हैं उसके बगल वाली स्ट्रिप से हम डोड़ी को में वापस निकालेंगे डोड़ी मैने डाल ली है अब इसमें आप टैसल या पॉंपॉम कुछ भी लगा सकते हैं या लटकन भी लगा सकते है तो ये देखिए कितनी जल्दी ये प्यारा सा बैक बन कर त्यार हो गया है इसमें कपड़ा भी बहुत कम लगता है कपड़े के बची हुए टुकड़ों को जोड़कर आप इस बैक को बना सकते हैं कॉमेंट करके जरूर बताएगा कि ये बैक आपको कैसा लगा अगर वीडिय वीडियो को लाइक और शेयर किजिएगा वीडियो दिखने के लिए आपका धन्यवाद